नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल पर जिसका नाम है क्रिएटिव माइंड। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा यामाहा के इलेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में। दोस्तों यामाहा बहुत बड़ा टू व्हीलर का जायंट कंपनी है और उन्होंने अगर अपना इलेक्ट्रिक टू व्हीलर लॉन्च किया है, यानी कि लॉन्च अभी नहीं हुआ है साथियों, अभी सिर्फ इंट्रोड्यूस कराया गया है। तो दोस्तों उसी के बारे में हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ज़रूर दबा लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों yamaha electric scooter, Yamaha जो कंपनी है दोस्तों ये जापान की बहुत बड़ी इंटरनेशनल जो टू व्हीलर कंपनी है और वो बहुत ही ज़्यादा फेमस है और इंडिया के अंदर यामाहा ने बहुत अच्छी अच्छी टू व्हीलर्स को इंट्रोड्यूस किया है, बहुत अच्छे टू व्हीलर्स को लॉन्च किया है और बहुत दिनों से टू व्हीलर मार्केट पे राज करती आ रही है। अब यामाहा ने एक नए इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ शिफ्ट करने का मूड बनाया है। इसी को देखते हुए यामाहा ने अपने दो इलेक्ट्रिक स्कूटर्स को इंट्रोड्यूस कराया है अपने वर्ल्ड को, neo's और ई ज़ीरो वन। आज हम उन्हीं के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप देख रहे होंगे दोस्तों, अगर डिज़ाइन के बारे में बात की जाए तो दोनों ही जो स्कूटर है वह बहुत ही बढ़िया है। और दोस्तों अगर मैं सिंपल तरीके से आपको बताऊं तो यामाहा का जो ई ज़ीरो वन स्कूटर है वो थोड़ा हैवी स्कूटर है, यानी कि थोड़ा महंगा भी होगा और उसके अंदर फीचर्स भी ज़्यादा होंगे और पावर भी ज़्यादा होगी। और जो यामाहा का neo's स्कूटर है वो थोड़ा सस्ता भी होगा, उसकी रेंज भी कम होगी और उसकी पावर भी कम होगी। दोस्तों ऐसी खबर निकल के आ रही है कि जो यामाहा का neo's जो स्कूटर है वो लगभग 50 सीसी के स्कूटर के बराबर का उसकी परफॉर्मेंस होगी या फिर पावर होगी। दोस्तों इंडिया के अंदर 50 सीसी के स्कूटर इतने ज़्यादा नहीं है, लेकिन जापान, चाइना और कुछ इस तरीके की जो साउथ एशियन कंट्रीज़ है वहाँ पे 50 सीसी के स्कूटर भी काफ़ी ज़्यादा प्रचलन में है, जबकि इंडिया के अंदर 50 सीसी का स्कूटर बहुत ज़्यादा प्रचलन में नहीं है। या फिर आप, मुझे नहीं ध्यान आ रहा कोई कि इंडिया के अंदर 50 सीसी का स्कूटर हो अभी फ़िलहाल में। तो जो दूसरा स्कूटर है यामाहा का ई ज़ीरो वन, वो कंपनी ने ऐसा दावा किया है कि 125 सीसी का जो स्कूटर होता है उसके बराबर की लगभग आपको परफॉर्मेंस मिलेगी। और बाकी दोस्तों जो फीचर्स के बारे में बात करें तो लगभग देखिए यामाहा जैसी बड़ी कंपनी है तो लगभग सारे वो बड़े फीचर्स ज़रूर देगी अपने स्कूटर्स में जो एक अच्छे हाई एंड स्कूटर में होते हैं। जबकि ई ज़ीरो वन तो उनका काफ़ी अच्छा स्कूटर है जिसकी बैटरी पैक भी बड़ा है। इनके अंदर दोस्तों जीपीएस और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी जैसे स्मार्ट फीचर्स भी ज़रूर मिलेंगे। अगर बात करें नियो स्कूटर की तो उसका जो बैटरी पैक है वो उसके सीट के नीचे दिखाया गया है, और जबकि जो ई ज़ीरो वन जो इलेक्ट्रिक स्कूटर है उसका बैटरी पैक जो है वो सीट के नीचे ना होकर थोड़ा जो आगे का हैंडल और सीट के बीच में जो स्पेस है, जैसा कि आप देख रहे होंगे, वहाँ पर प्लेस किया गया है। दोस्तों आने वाले टाइम में इलेक्ट्रिक जो व्हीकल्स हैं उनकी मार्केट में बहुत ज़्यादा उथल-पुथल होने वाली है, क्योंकि आने वाले दो से चार साल के बाद इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की मार्केट बहुत बड़ी हो जाएगी और थोड़े और दिनों के बाद तो वो जो पेट्रोल व्हीकल्स हैं उनको भी ओवरटेक कर जाएगी। इसका पता उन्हें भी है जो बड़े बड़े जायंट कंपनीज है जो कि अभी फ़िलहाल तक जो इलेक्ट्रिक ना बना के सिर्फ पेट्रोल या इस तरीके के जो स्कूटर्स बनाते थे वे भी अब इलेक्ट्रिक में धीरे धीरे करके शिफ्ट हो रहे हैं और नए नए अपने जो टू व्हीलर्स है या फोर व्हीलर्स भी हैं, कुछ कंपनियां फोर व्हीलर्स पे भी ध्यान दे रही है। इन दोनों स्कूटर्स की अभी जो कीमत है वो रिवील नहीं करी है कंपनी ने, ना ही ऐसा कुछ अभी बताया है। बाकी फिर भी अगर आइडियाज़ लगाया जाए तो जो इस स्कूटर का जो ई ज़ीरो वन जो स्कूटर है वो काफ़ी ज़्यादा मैं मेरे हिसाब से जहाँ तक मेरा विचार है डेढ़ लाख के आसपास होने वाला है या फिर उससे भी ऊपर थोड़ा सा जा सकता है। और जो neo's जो स्कूटर है वो स्कूटर की कीमत एक लाख के आसपास रह सकती है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों, ये दोनों ही स्कूटर अभी इंडियन मार्केट में कब लॉन्च होंगे इसके बारे में कोई कंपनी ने जानकारी नहीं दी है। दोस्तों एक ये भी खबर निकल के सामने आ रही है कि कंपनी इन स्कूटर के अंदर स्वैपेबल बैटरी का सिस्टम देगी। जितनी भी दोस्तों जो बड़ी कंपनियां हैं जिनके पास जो है पैसा ज़्यादा होता है या फिर जो ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकती हैं जो कंपनियां, वे अक्सर अपनी जो बैटरी सिस्टम है वो स्वैपेबल सिस्टम लगाएंगी। जैसा कि हमें पता होगा हीरो भी इस तरह की स्वैपेबल बैटरी के सिस्टम को अपनाने जा रहा है और जो बाउंस इन्फिनिटी जो स्कूटर है वो भी ऐसे स्वैप स्वैपेबल बैटरी पे काम कर रहा है। और होंडा भी कुछ शहरों में, होंडा के भी जो इलेक्ट्रिक स्कूटर्स वगैरह हैं वो भी कुछ दूसरे देशों में जो है स्वैपेबल बैटरी पे काम कर रही है। तो दोस्तों इंडिया के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा संभावना बढ़ जाती है क्योंकि इंडिया जैसे बहुत बड़े मार्केट के अंदर एक टाइम ऐसा आएगा कि आपको चार्ज करने की ज़रूरत भी नहीं रहेगी, बस स्वैपेबल बैटरी होगी, उसका कोई चार्ज होगा बीस या तीस रुपये और आप अपनी बैटरी चेंज करके अपना काम चला सकते हो। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ज़रूर दबा लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।